दोगुना कर दिया तो इस वर्स 16 लाग करोड पे हो जाएगा अब पशुपालकों को मच्छली पालन से जुड़े हमारे किसानों को भी किसान क्रेडिट कार का लाब मिलना शुरू हो गया है यानि हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही हैं लगातार एक के बाद एक नए कदम उठाती जा रही है किसानों की आर्थिक स्थिती सुधरे उनकी सामाजिक स्थिती मजबूत हो इसके लिए पूरी इमांदारी से काम कर रही है साथियों किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन कर्षी कानून लाए गए थे मकसद ये था कि देश के किसानों को खास कर छोटे किसानों को और ताकत मिले उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा विकल्प मिले बर्सों से ये मांग देश के किसान देश के किसी विशेशग्य देश के किसी अर्थसास्त्री देश के किसान संगठन लगातार कर रहे थे पहले भी कई सरकारों ने इस पर मन्थन भी किया था इस बार भी संसंद में चर्चा हुई मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने अनेक किसान संगठनों ने इसका स्वागत किया समर्थन किया मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हुँ धन्यवाद करना चाहता हूँ साथियों हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए देश के क्रसी जगत के हित में देश के हित में गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए पूरी सत्य निष्ठा से किसानों के प्रती पूर्ण समर्प्रभाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हितकी बात हम अपने प्रयासों के बावजूत कुछ किसानों को समझान नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था क्रिश्वी अर्थसास्त्रियों ने वैग्याकिनिकों ने प्रगती सिल किसानों ने भी उने क्रुशी कानूनों के महत्वर को समझाने का भर्पूर प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मन से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकिन नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पन करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरान ये विशय माननी ये सर्वोचे नयाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने हैं इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथियो मैं आज देश वास्यों से क्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानुनों को